अस्सलाम वालेकुम my dear friends, कैसे हैं आप? आज मैं जिस टॉपिक पे बात करना चाह रहा हूँ वो मेरा पर्सनल टॉपिक है, why I hate intraday trading और why I hate scalping specially. क्योंकि इंट्राडे trading तो फिर भी किसी तरीके से समझ आ जाती है, उसमें कोई ना कोई लॉजिक बन जाता है, कोई ना कोई प्रॉफिट के चांसेस बन जाते हैं। ये scalping तो बिल्कुल ही समझ नहीं आती मुझे, और इसकी क्या रीज़न है ये आज मैं आपके साथ इंशाल्लाह डिस्कस करूंगा और कोशिश करूंगा कि आपको कन्विंस करने में कामयाब हो जाऊं ताकि आप भी अपने पैसे नुकसान ना कर लें। My name is raheelnawaz, welcome to Forexustaad.com। सबसे पहली बात तो ये है कि आपको ये समझना पड़ेगा कि इन्वेस्टमेंट क्या है और trading क्या है। आ, कुछ लोगों ने इन्वेस्टमेंट की होती है लेकिन वो कर इंट्राडे trading रहे होते हैं आ, या scalping कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से वो जल्द अज जल्द उनके अकाउंट लॉस में चले जाते हैं, जल्द अज जल्द वो नुकसान कर बैठते हैं और बाद में कहते हैं जी मैंने forex में इन्वेस्ट किया था, मैंने crypto में इन्वेस्ट किया था या मैंने स्टॉक में इन्वेस्ट किया था और मेरे पैसे वेस्ट हो गए हैं। ऐसा नहीं होता, क्योंकि आप कंफ्यूज हैं, क्योंकि आपको डिफरेंस का नहीं पता forex के अंदर इन्वेस्टमेंट क्या है, crypto के अंदर क्या है, स्टॉक इन्वेस्टमेंट होती क्या है बेसिकली, और trading क्या चीज़ है, और इन्वेस्टमेंट और trading के अंदर क्या डिफरेंस है। तो ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म के लिए की जाती है जबकि trading शॉर्ट टर्म के लिए की जाती है। इन्वेस्टमेंट्स के रिजल्ट मैच्योर होने में एक साल से लेके दस साल लग जाते हैं या पाँच साल मैक्सिमम आप कह लें। लाइफ टाइम के लिए प्रॉफिट आता रहता है इन्वेस्टमेंट के रिटर्न के तौर पे, जबकि trading आपको मिनटों में प्रॉफिट देती है, दिनों में प्रॉफिट देती है और आपको उसी टाइम टेम्परेरी फ़ायदा देती है या नुकसान देती है। ये एक मेन मुद्दा है, मेन डिफरेंस है इन्वेस्टमेंट और आ, क्या दोनों सिक्योर है या इन्वेस्टमेंट सिक्योर है या trading सिक्योर है। Well it's up to your skills and up to your कि आप किस सेक्टर में कर रहे हैं और आपकी अप्रोच क्या है। सो बेसिक कॉन्सेप्ट ये है कि इन्वेस्टमेंट और trading के अंदर आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। चलें, वो तो मैं इंशाल्लाह किसी और दिन एक वीडियो बनाऊंगा डेडिकेटेड कि इन्वेस्टमेंट और trading के अंदर क्या डिफरेंस है और which is the best, trading is best और इन्वेस्टमेंट is best. अगर आप ये चाहते हैं कि जल्द अज जल्द मैं वीडियो बता बनाऊं तो जल्दी जल्दी कमेंट में लिखें कि हमें बताएं, वीडियो बनाएं इन्वेस्टमेंट और trading से रिलेटेड। एनी हो, आज मैं अपना टॉपिक आगे बढ़ाता हूँ। हमारा आज का टॉपिक है कि वाई I hate scalping. इसके डिसएडवांटेजेस मैं बताऊंगा आपको कि क्या क्या हैं scalping के डिसएडवांटेजेस। सबसे पहला जो डिसएडवांटेज है scalping का वो है बहुत ज़्यादा रिस्क इन्वॉल्व होना वाइल you are in scalping. आपको पता ही नहीं होता कि इस छोटे से काम करने से या छोटी सी ट्रेड करने से मुझे कितना नुकसान हो सकता है। तो हमें वो ला इल्मी में आप कह लें कि हम वो करते रहते हैं और बाद में उसका रिज़ल्ट बहुत भयानक किस्म का सामने आता है। तो scalping की गरज से ट्रेड जो लोग लगाते हैं, बाज़ औक़ात वो ट्रेड भी काफ़ी लॉन्ग टर्म लॉस में चली जाती है और फिर बाद में लोग वो पूरा का पूरा अकाउंट ही गवा बैठते हैं। वो जो दो मिनट का सोच के या एक मिनट का सोच के ट्रेड लगाई होती है उसको निकालने के चक्कर में। तो एक सबसे बड़ी वजह तो ये है कि मेरी मोस्टली जो हमारे पास केसेस आते हैं कि ये मेरा फलाना अकाउंट फंस गया या मुझे नुकसान हो रहा है, उसकी बड़ी वजह ये होती है कि वो जो ट्रेड लगाई होती है उन्होंने scalping की गरज से लगाई होती है, यानी कि शॉर्ट टर्म माइंड रख के लगाई होती है कि मैं इसको अभी क्लोज़ कर दूंगा एक मिनट बाद या एक घंटे बाद। तो वो तो क्लोज़ हो नहीं पाती क्योंकि वो लॉस में चली जाती है और कभी प्रॉफिट में आती ही नहीं है। ये एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है एडवांटेज है कि आप लॉन्ग टर्म के लिए फंस जाते हो, इसमें ज़्यादा रिस्क इन्वॉल्व है। सेकंड मेरा पॉइंट ये है कि इसके अंदर रिवार्ड कम है, रिस्क ज़्यादा, यानी कि रिस्क तो जो मैंने सारा कैपिटल लगाया हुआ मैंने उसको रिस्क पे लगा दिया, क्योंकि मोस्टली लोग स्टॉप लॉस तो इस्तेमाल करते नहीं है, तो रिवार्ड उतना नहीं लेते, मतलब सारा कैपिटल रिस्क पे लगा के रिवार्ड क्या लिया, चंद पिप्स का या चंद डॉलर्स का, और रिस्क पे तो आपने सारा कुछ लगा दिया। तो रिस्क रिवार्ड रेशियो सही तरीके से नहीं इस पर बैठती, that's why I hate scalping. So दो वजह बता दी। तीसरी वजह यह है कि जब आप scalping करते हैं तो कहीं ना कहीं आप ब्रोकर के लिए जॉब कर रहे होते हैं, ब्रोकर को पैसा बना के दे रहे होते हैं, आपको पता ही नहीं होता कि मैं खुद पैसे नहीं कमा रहा लेकिन ब्रोकर मेरा मेरी वजह से पैसे बना रहा है। वो कैसे? वो ऐसे कि जब भी आप बाय करते हो या सेल करते हो, कुछ भी करो, तो आपके अकाउंट से स्प्रेड तो चार्ज हो जाता है उसी टाइम। अब आप वो ट्रेड प्रॉफिट में क्लोज करो या लॉस में क्लोज करो, वो जो एक बाय एंड सेलिंग के अंदर प्राइसेस के अंदर डिफरेंस है वो तो आपको उसी टाइम पे करना पड़ जाता है और वो डिफरेंस ब्रोकर उसी टाइम ले लेता है। तो ब्रोकर का तो फ़ायदा हो गया, आपका फ़ायदा हो या ना हो, वो ट्रेड आप प्रॉफिट में क्लोज़ करें या लॉस में क्लोज़ करें, तो ब्रोकर ने तो कमा लिया। तो सबसे बड़ा जो इसका scalping का नुकसान है वो है स्प्रेड के, और स्प्रेड स्प्रेड का भी मुंह कभी खुला होता है, स्प्रेड फिक्स होता है या स्प्रेड वेरिएट आप यूज़ करते हैं, आपको ये भी नहीं पता। Please go to your broker with chat कि यार मुझे बताओ कि मेरा जो ये पैकेज है या जो मेरा जो अकाउंट है इसके ऊपर स्प्रेड फिक्स है या वेरिएबल है। वेरिएबल का मतलब ये होता है कि वो कभी स्प्रेड कम हो जाता है, कभी स्प्रेड ज़्यादा हो जाता है। अक्सर न्यूज़ के टाइम स्प्रेड बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया जाता है, या फिर अक्सर जब बड़ा कोई इवेंट हो या मार्केट में रिस्क ज़्यादा ऑफ हो तो ऑन हो तो ब्रोकर जो है वो स्प्रेड्स बढ़ा देते हैं। तो ब्रोकर से कंफर्म करें, और अगर वो कहेगा जी आपका स्प्रेड फिक्स है तो उससे पूछें कितना फिक्स है बताएं।
और अगर कहे वेरिएबल है तो उसको पूछे मिनिमम कितना होगा और मैक्सिमम कितना होगा। तो ये आपने ब्रोकर से लाजमी पता करना है। दूसरी चीज़, सम टाइम ब्रोकर जो है वो स्प्रेड के साथ साथ कमीशन भी चार्ज कर रहा होता है, फीस चार्ज कर रहा होता है, तो वो भी आपको पड़ गई। अब ये दोनों चीज़ें रिफंडेबल नहीं है, ना स्प्रेड और ना कमीशन। चाहे आप प्रॉफिट करो या लॉस करो या ट्रेड को वैसे ही क्लोज कर दो, तो वो स्प्रेड और फीसें और कमीशन तो पड़ गई। That's why I hate scalping. Number छः, कुछ ब्रोकर जो हैं वो स्वैप भी चार्ज करते हैं। तो जैसे ही आपने ट्रेड लगाई, कुछ ब्रोकर उसी टाइम स्वैप लगाना शुरू कर देते हैं और कुछ 48 आवर बाद, 24 आवर बाद वगैरह वगैरह वगैरह। तो स्वैप एक बहुत बड़ा इशू है। तो ये भी आप अपने ब्रोकर से कंफर्म कर सकते हैं कि क्या आपका ब्रोकर स्वैप चार्ज कर रहा है या नहीं चार्ज कर रहा और कितनी देर बाद चार्ज करेगा। ये इन्फॉर्मेशन भी आपको होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और स्वैप वैसे भी हमारे इस्लाम में हराम है, क्योंकि स्प्रेड जो स्वैप है वो सम टाइम आपको मिल भी रहा होता है। ये पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों वेज में इस्तेमाल होता है। या तो ब्रोकर आपसे चार्ज करता है या ब्रोकर आपको स्प्रेड पे करता है। तो इसको भी आप देखिएगा और पता कीजिएगा अपने ब्रोकर से कि उसकी स्वैप को लेके क्या पॉलिसी है। आगे चलते हैं, आगे गैप्स, जो स्वैप के साथ गैप्स आते हैं मार्केट में। जब मैंने बाय किया गोल्ड 1900 पे, तो जाके 1902 पे बाय हो गया, यानी कि दो डॉलर फिर पहले वो स्प्रेड भी ले रहा है, कमीशन भी ले रहा है, उसके ऊपर सोने पे सुहागा उसने गैप लगा दिया। और इस गैप को इन आर एफ एक्स टर्म हम बोलते हैं स्लिपेज। अच्छा, ये जितनी भी बातें मैं कर रहा हूँ ना, ये सिर्फ forex के लिए नहीं है, ये सिर्फ crypto के लिए नहीं है, ये सिर्फ स्टॉक के लिए नहीं है, ये हर एक के लिए है। हर एक मेनली यही करते हैं, हर एक में same to same rules apply होते हैं। तो ये जो स्लिपेज है, जब आप scalping करते हैं तो सबसे ज़्यादा कोई चीज़ आपको नुकसान दे नुकसान देती है तो ये स्लिपेज है। तो स्लिपेज का भी आप लोग ख्याल रखें। अगर आपकी ट्रेड फंस गई, आपने लगाई थी कि मैं दो डॉलर का प्रॉफिट लेके निकल जाऊंगा, ब्रोकर ने स्प्रेड भी ले लिया, कमीशन भी ले लिया और स्लिपेज भी लगा दी, तो दो डॉलर का प्रॉफिट तो बढ़ गया ना प्रोग्राम, वो तो सारा कुछ ब्रोकर ही खा गया, आपको क्या मिला? तो that's why I hate scalping. और scalping के लिए ना वो अकाउंट्स अलहदा होते हैं, अपने ब्रोकर से स्पेशलाइज अकाउंट लो scalping के लिए। अगर नहीं पता तो कांटेक्ट करो मेरे से, I will help you to choose great account for scalping. और दूसरी बात यह कि scalping करने के लिए आपका इंटरनेट बहुत ज़्यादा फास्ट होना चाहिए और आपका कंप्यूटर बहुत ज़्यादा फास्ट होना चाहिए, आपका पिंग रेट बड़ा अच्छा होना चाहिए और आपके जो ब्रोकर का सर्वर है वो बहुत अच्छा होना चाहिए कि वो जो आप ऑर्डर दें उसी टाइम तो उसका trading डेस्क जो है वो ऑटो होना चाहिए, ये ना वो मैनुअली अप्रूव करें। बड़ी चीज़ें हैं जो आपको जाने। बाज़ लोग तो scalping कर रहे हैं दस दस साल से, उनको पता ही नहीं है कि उनको नुकसान क्यों हो रहा है। तो ये सारी वजह थी, that's why I hate scalping. और uh, मैं अपने स्टूडेंट्स को अक्सर मना करता हूँ कि यार scalping के चक्कर में ना पड़ा करो और लॉन्ग टर्म ट्रेड्स को प्लान किया करो और उसके बाद उसको scalping भी करना हो तो करके आप लोग प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। जी my dear friend, आज की वीडियो आपको कैसी लगी, वाई I hate scalping, इसके बारे में कमेंट में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। Scalping बहुत ही बुरी चीज़ मुझे लगती है, इसलिए भी कि इसमें ब्रोकर का बहुत ज़्यादा फ़ायदा था, ब्रोकर की निरी कमाई है, अन्नी कमाई है और ट्रेडर का इसमें सरासर नुकसान है। और सम टाइम हम लोग scalping करते हैं आ, और इस नीयत से करते हैं कि मैं आ, थोड़ा सा प्रॉफिट लेके निकल जाऊंगा और पूरे का पूरा अकाउंट ही वॉश कर देते हैं। आ, हमारा Trading प्लान ख़राब हो जाता है, हमारी साइकोलॉजी पर ख़राब हो जाती है, हमारा डिसिप्लिन ख़राब हो जाता है, हमारे मनी मैनेजमेंट तो है ही नहीं इसमें, रिस्क रिवार्ड तो है ही नहीं इसमें। तो that's why मैं आपको मना करता हूँ कि scalping ना किया करें। क्या इस तरह की वीडियोस और देखना चाहते हैं, वीडियो पसंद आई है कि नहीं, कमेंट में मेरे राय का इजहार करें। Are you scalper, और आपके माइंड में कोई ऐसा भी डिसएडवांटेज है जो मैंने यहाँ पे नहीं जिक्र किया तो वो कमेंट में लिखें और चैट में अपनी राय का इजहार करें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और क्या इस तरह की वीडियोस मुझे और भी बनानी चाहिए या नहीं। और जो आखिरी मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि आप क्या है, are you a scalper, are you are intraday trader, are you long term trader, और मेरी तरह इन्वेस्टमेंट माइंड रख के Trading करते हैं, क्या हैं आप, अपने बारे में भी बताएं और आप क्या बनना चाहते हैं। अच्छा, आपने scalping की स्ट्रेटजी बनाई है, आपने इंट्राडे Trading की स्ट्रेटजी बनाई है, इसको पहले टेस्ट करना होता है with the help of chat GPT, with the help of AI tools. वो कैसे करते हैं उसके लिए मेरा एक कोर्स वन डे वर्कशॉप बनी हुई है, वो आप ले सकते हैं। उसकी फ़ीस दस डॉलर है, कोई ज़्यादा फ़ीस नहीं है। तो वो हमारी टीम से कांटेक्ट करें, हमारी टीम आपको वो वर्कशॉप की रिकॉर्डिंग प्रोवाइड कर देगी, वरना आप लाइव भी ले सकते हैं। उसमें मैंने बताया हुआ है कि किस तरीके से आप स्ट्रेटजी बना सकते हैं, लर्निंग कर सकते हैं और उस स्ट्रेटजी की बैक टेस्टिंग कर सकते हैं और उसी स्ट्रेटजी का एआई या रोबोट या इंडिकेटर कैसे बना सकते हैं। तो एक दिन की वर्कशॉप है, उसमें मैंने ये अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सारा कुछ कवर किया हुआ है। और फिर आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपने जो स्ट्रेटजी पे यूज़ करनी है वो सही भी है या नहीं। अच्छा, एक और चीज़ जो मैंने नोट की है, वीडियो लंबी हो रही है, वो ये है नोट की, स्ट्रेटजी तो लोगों के पास ठीक होती है लेकिन वो उस पेयर के लिए नहीं बनी होती जिस पेयर पे उसको अप्लाई कर रहे होते हैं। या स्ट्रेटजी तो उनकी ठीक होती है या वो उस मौसम या उस सीज़न के लिए नहीं बनी होती जिसमें उसको अप्लाई कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल, इस टाइम मैं मरी पे बैठा हुआ हूँ और मरी में टेम्परेचर इस टाइम नॉर्मल है, लेकिन आम दिनों में जब आ, मरी में सर्दी पड़ रही होती है, आप गर्मियों वाले कपड़े पहन के पहन के कराची से या लाहौर से यहाँ पे आ जाएंगे तो आप तो मर जाएंगे। जिस तरह आप पिछले दिनों भी आ, मरी में काफ़ी ज़्यादा अमवात हुई। इसी तरीके से।
जिस तरह आप सर्दियों में गर्मियों वाले कपड़े नहीं पहन सकते, गर्मियों में सर्दियों वाले कपड़े नहीं पहन सकते, इसी तरीके से आप हर मौसम में अपनी स्ट्रेटजी को अप्लाई नहीं कर सकते। आपकी स्ट्रेटजी किस वक्त के लिए बनी है, किस पेयर के लिए बनी है, क्या वो कमोडिटीज़ के लिए बनी है, क्या वो आपका करेंसीज के लिए बनी है, किस चीज़ के लिए बनी है, तो ये भी जानना ज़रूरी है। और ये सब कुछ हम जानेंगे एआई की मदद से, चैट जीपीटी की मदद से, एआई के डिफरेंट टूल्स की मदद से, और उनकी मदद से हम आ, अपनी trading को ज़्यादा आसान बनाएंगे। So my dear friend, videos कैसी लगी कमेंट पे अपनी राय का इजहार करें, अपनी दुआ में याद रखें। और अभी आप हमारे चैनल पर नए हैं तो Forexustaad.com को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।